आज इस video में आप सभी को मैं बताऊंगा कि कैसे कोई भी अधिवक्ता अपने घर बैठे ही कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं या फिर ऑफिस के थ्रू भी कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। तो यहाँ पर डिजिटल इंडिया में आप सभी के लिए ये सब सारे अपडेट जो है बहुत पहले ही आ चुका था, लेकिन यहाँ पर मैं एक video बना रहा हूँ जो भी अधिवक्ता है जिनको टेक्नोलॉजी के बारे में पता नहीं है या फिर उन्हें इसके बारे में अवेयर नहीं है, तो मैं आपको इस video में बताऊंगा कि घर बैठे भी आप यहां पर बिना कोर्ट में जाए इंटर किए अपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या फिर हाई कोर्ट में बिना जाए आप घर बैठे या फिर ऑफिस से द्वारा ही आप कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। और कैसे करना है, क्या इसका प्रोसेस है, हर एक चीज़ इस video में हम कंप्लीट इसके बारे में जानेंगे और इसके बारे में समझेंगे। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक STUDY WITH ME को SUBSCRIBE नहीं किया है तो ज़रूर SUBSCRIBE कर ले और साथ में इस video को जितना हो सके दूसरे अधिवक्ता के पास, एडवोकेट के पास या फिर लॉ स्टूडेंट के पास SHARE करें ताकि उन सभी को इसके बारे में अवेयरनेस हो सके और इनके इस चीज़ के बारे में पता हो सके। तो यहाँ पर आप सभी के लिए बड़ी सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि आपको बिना कोर्ट में इंटर किए हुए आप घर बैठे या फिर ऑफिस के थ्रू आप यहाँ पर कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑनलाइन कर सक कर सकते हैं। क्या प्रोसेस है, क्या करना पड़ेगा, वो सारे कुछ मैं आपको इस video में बताऊंगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। तो hello guys, welcome to Study With You channel. यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करता हूँ register for e filing, that means efiling court case एक इनका वेबसाइट है जिनके थ्रू इंडिया में कोई भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, कोई भी डिस्ट्रिक्ट में आप प्रैक्टिस कर रहे हैं एडवोकेट एज एडवोकेट, और अगर आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या फिर हाई कोर्ट में कोर्ट केस फाइल करना है तो बिना कोर्ट में इंटर किए हुए आप घर बैठे अपने ऑफिस से भी कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। इसे फाइल करने के लिए आपके पास होना चाहिए एक आईडी, जो आईडी आपको बनाना पड़ेगा और इसके लिए क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगा वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप में बताऊंगा, टेन स्टेप में वो क्लियर हो जाएगा कि क्या आपको ज़रूरत पड़ेगा। तो यहाँ पर टेन स्टेप में आपको मैं बताने वाला हूँ और आप इस काम को अपने घर बैठे या फिर ऑफिस बैठे ही कर सकते हैं बिना कोर्ट में गए। और स्टेप क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए पहले आपके पास क्या-क्या रेडी कर लेना है रजिस्ट्रेशन के लिए, वो बात सुन लीजिए। यहाँ पर आपके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए और ईमेल आईडी जो रजिस्टर्ड होगा आपका कोर्ट डाटाबेस के साथ। That means जो आप इनरोलमेंट करवाते हैं या फिर कोर्ट में जब आप अप्लाई करते हैं तब आपका एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लगता है, वही ईमेल आईडी और नंबर को यूज़ करके आपको यहाँ पर बनाना है अपना जो EFILING का रजिस्ट्रेशन आईडी आपको क्रिएट करना है। साथ में आपके पास होना चाहिए बार इनरोलमेंट नंबर और इसके साथ में एक फ़ोटो होना चाहिए जिसको फ़ोटो आपको अपलोड करना होगा। और आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पे आपके पास PAN card, Aadhaar card, voter card, driving licence या फिर बार रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। इनमें से कोई एक आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए आईडी प्रूफ के तौर पे। और साथ में स्मार्टफोन या फिर लैपटॉप या डेस्कटॉप के थ्रू आप कर सकते हैं इस काम को। अब करना क्या है, स्टार्टिंग में पहला स्टेप में आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाना है। वेबसाइट क्या है वो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, efiling dot e courts dot G O V dot I N. अब यहाँ इसके वेबसाइट के ऊपर जाने के बाद आपको करना है क्या है, स्टेप टू में ये आपको सिलेक्ट कर लेना है अपना स्टेट। अपना स्टेट यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, या फिर मैप में क्लिक करके, या फिर यहाँ पर प्लीज़ सिलेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर से जाकर जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो स्टेट सिलेक्ट कर लेना है जहाँ पर आप प्रैक्टिस कर रहे हो। जैसे मान लीजिए अगर आप बिहार में कर रहे हो, यूपी में, मध्य प्रदेश या झारखंड, जो भी स्टेट होगा उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा न्यू यूज़र। स्टेप थ्री है न्यू यूज़र का, तो यहाँ पर न्यू यूज़र पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर जो आपको न्यू यूज़र दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या है कि आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप आएगा एडवोकेट। स्टेप फोर क्या है, एडवोकेट में आपको सिलेक्ट कर लेना है, या फिर पार्टी इन पर्सन है तो पार्टी इन पर्सन में सिलेक्ट करना है। और फिर यहाँ पर आपको mobile number, email ID, bar registration number, choose user ID और select high court, high court या फिर कोर्ट इस्टेब्लिशमेंट सिलेक्ट कर लेना है। और कैप्चा फिल करके आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपके पास ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड होगा दोनों में आपके पास ओटीपी आएगा। और जैसे ओटीपी आएगा सेवन स्टेप में क्या करना है कि वो मोबाइल ओटीपी को मोबाइल ओटीपी में फिलअप करना है और ईमेल ओटीपी को ईमेल ओटीपी में क्लिक कर देना है, मतलब फिलअप कर देना है। और फिर वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे और जैसे यहाँ पर आप स्टेप एट में आएंगे, स्टेप एट में आपको क्या करना है कि रजिस्ट्रेशन करना है। और इसके लिए आपको यहाँ पर पासवर्ड अपना फिलअप कर देना है। पासवर्ड फिल के बाद यहाँ कन्फर्म पासवर्ड कर लेना है। और ठीक इसके बाद फर्स्ट नेम आपका क्या है वो फिलअप करना है, लास्ट नेम फिलअप करना है, other contact number, gender, date of birth, address आपको फिलअप करना है, सिटी, स्टेट, पिन कोड, ये सब फिलअप करने के बाद नेक्स्ट आपका जो है स्टेप नाइन, स्टेप नाइन आपका आएगा upload your photo and ID. यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोटो जो है आपका होना चाहिए, अपना फ़ोटो आपको यहाँ देना है और आईडी प्रूफ आपको यहाँ देना है। और इसे अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर स्टेप नाइन आना होगा। स्टेप नाइन में आपको सिलेक्ट आईडी प्रूफ कर लेना है। आईडी प्रूफ इस टाइप का आपने दिया है, ड्राइविंग लाइसेंस दिया या फिर बार इनरोलमेंट सर्टिफिकेट दिया आपने, वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप टेन है, कैप्चा फिलअप करना है यहाँ पर और फिर रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करते हैं तो फाइनल एंट्री कैप्चा आपको फिलअप करने के बाद रजिस्टर सक्सेसफुली का ऑप्शन वहाँ दिखेगा, जो आपका मैसेज आएगा और ये आपका एक आईडी बन जाएगा, जिसके तौर पे आप यहाँ पे डायरेक्ट कोर्ट केस फाइलिंग कर सकते हैं घर बैठे या फिर अपने ऑफिस से। ये था प्रोसेस रजिस्ट्रेशन करने का कि कैसे आप अगर एज अ न्यू एडवोकेट आप प्रैक्टिस करने जा रहे हैं एडवोकेट में, या फिर अगर आप इसके बारे में पता नहीं है तो आपको मैंने इस video में बता दिया कि कैसे आप घर बैठे या फिर ऑफिस से कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। तो ये आईडी बनाने के बाद कैसे अगला प्रोसीजर किया जाता है, कैसे केस फाइल किया जाता है, उसका सेकेंड पार्ट आएगा, क्योंकि ये video काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो नेक्स्ट पार्ट में आपको बताऊंगा कि कैसे आप कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। इसमें मैंने बताया कि आपको रजिस्ट्रेशन आईडी कैसे बनाना है और इसी तरीके से जो है आप सभी के लिए हर तरह का video आते रहता है हमारे चैनल के ऊपर, ताकि आप सभी को नोटिफाई जो है update देता रहूं। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस video को कंप्लीट देख ही लिया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर ले, जितना हो सके इस video को अपने एडवोकेट या फिर जो भी आपके कॉन्टैक्ट नंबर में उन सभी के पास SHARE करें। और सबके पास, ताकि उन सभी को भी हेल्प हो सके और अवेयर हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। video अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.